नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Ajay Sahu OnlineClasses पर। दोस्तों आज के क्लास में हम एक नया सब्जेक्ट शुरू करेंगे जिसका नाम है सामाजिक अध्ययन। इसके अंतर्गत अगर आप अपना सिलेबस देखेंगे तो भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति करके एक टॉपिक है जिसमें हमको क्या-क्या पढ़ना है वो भी लिखा हुआ है। सिलेबस आप चेक कर सकते हैं। इसमें हमको पढ़ना है भारतीय इतिहास के स्रोत, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक संस्कृति। तो इसी टॉपिक पर आज हम चर्चा करेंगे। ध्यान से आप लास्ट तक पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, सब कुछ हम अच्छे से पढ़ने वाले हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि इस टॉपिक में हमको क्या-क्या पढ़ना है। तो अगर आपने अभी तक शिक्षक से संबंधित पैकेज ज्वाइन नहीं किया है, चाहे varg-2 का है, varg-3 का हो, Vigyan Prayogshala Package हो, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि सब में अभी अच्छा खासा ऑफर चल रहा है और ये जो ऑफर है जल्दी से जल्दी एक्सपायर हो जाएगा। तो जल्दी से जल्दी अच्छा ऑफर पाना है तो आपको सब्सक्राइब कर लेना है क्लासेस। सब्सक्राइब कैसे करेंगे? playstore पर AjaySahuOnlineClasses mobile application download कर लीजिएगा और वहीं पर आपको ये सारे पैकेज मिल जाएंगे। इसके अलावा छात्रावास अधीक्षक हो गया, प्रयोगशाला प्र-, अ, परिचायक हो गया, इस सब में भी अच्छा खासा ऑफर चल रहा है। तो आप एप्लीकेशन से कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का एक कॉमन डाउट रहता है कि आ, वो लोग जो वर्किंग है वो लाइव क्लास अटेंड नहीं कर पाएंगे, उस टाइम अवेलेबल नहीं रहेंगे, वो कैसे पढ़ेंगे। तो मैं आपको बता दूं, हम लोग रिकॉर्डेड क्लास दे रहे हैं जिसको आप चौबीसों घंटों कैसे भी पढ़ सकते हैं। जब आप फ्री हैं तब आप वीडियो देख सकते हैं, पीडीएफ ओपन करके पढ़ सकते हैं। जैसा कि मैं भी आपको पढ़ा रहा हूं, आप इसको डेमो क्लास के तौर पर देख सकते हैं, चाहे यूट्यूब पर आप देख रहे हो, मोबाइल एप्लीकेशन पर आपको आप देख रहे हो, तो आप इसको कभी भी देख सकते हैं। उसी तरीके से सारा पैकेज आपको बनाकर दिया जाएगा। डेली बेसिस पे हम नए रिकॉर्डेड क्लासेस आपको दे रहे हैं और यहाँ पर आपको ये फायदा है कि आप जब चाहे देख लो, जितनी बार चाहे देख लो, ठीक है। कोर्स से रिलेटेड अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर सिलेबस जो है हम जल्द से जल्द कवर कर देंगे, उसके लिए आप एकदम निश्चिंत रहें। अगर आप इसको लैपटॉप या फिर पीसी में देखना चाहें तो वो ऑप्शन भी अवेलेबल है। इसके लिए आपको क्या करना है, web dot AjaySahuOnlineClasses dot com में जाना है। आप लैपटॉप या पीसी में जो भी पैकेज आपने खरीदा है उसको आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से घर बैठे आप अपनी कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। आपको कुछ भी पूछना होगा पेमेंट से संबंधित, कोर्स से संबंधित, तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं और एप्लीकेशन आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। शुरू करेंगे आज का क्लास, टॉपिक पे आएंगे। टॉपिक का नाम है भारतीय इतिहास के स्रोत। तो पहले आप इस टॉपिक को समझिए कि टॉपिक है क्या। देखिए, हमारे भारत का एक बहुत ही महान इतिहास है। अब हमको भारत के इतिहास के बारे में पता चला तो चला कैसे, कुछ तो स्रोत होंगे ना, तो उसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। जैसे कि हमको पुरातात्विक से स-, पता चलता है भारत के इतिहास के बारे में, तो पुरातात्विक स्रोत के अंतर्गत हम क्या पढ़ते हैं, अभिलेख। अभिलेख हम किसको कहते हैं, पत्थरों को खोदकर जो लिखा जाता था अभिलेख हो गया, सिक्के हो गया, मोहरे हो गया, इन सबसे हमको भारत के इतिहास के बारे में पता चलता है। कैसे? क्योंकि उस समय क्या होता था, जो भी उस समय की संस्कृति, परंपरा, कल्चर होता था, उसको राजाओं के द्वारा पत्थरों से लिख दिया जाता था, राजा अपने बारे में या फिर कुछ प्रचार करना है, अपनी प्रशंसा करना है, सब कुछ क्या करता था, आ, वो अभिलेख में लिख दिया करता था। सिक्कों में कुछ ऐसे निशान छोड़ देते थे जिससे हमको उस समय के संस्कृति, कल्चर के बारे में पता चल जाता था। तो ये एक स्रोत हो गया, अर्थात हमको भारत के बारे में पता चल रहा है, है ना। उसी तरीके से अगर हम देखेंगे तो मुख्यतः तीन स्रोत हैं जिसके बारे में हमको पढ़ना है। एक है आपका पुरातात्विक स्रोत, जिसके अंतर्गत हमको अभिलेख, सिक्के, भवन, चित्रकला ये सब कुछ पढ़ना है। दूसरा है आपका साहित्यिक स्रोत। साहित्य से भी हमको इतिहास के बारे में पता चल जाता है। जैसे कि एक एग्जाम्पल है तो एक धार्मिक साहित्य हो जाता है। धार्मिक साहित्य मतलब आपका बौद्ध ग्रंथ हो गया, जैन ग्रंथ हो गया, आपका महाकाव्य अगर आप लेंगे तो महाभारत हो गया, इसके अलावा आदि काव्य रामायण हो गया। तो इसको अगर आप पढ़ोगे तो भारत के इतिहास के बारे में आपको पता चलेगा, भारत की संस्कृति के बारे में आपको पता ही चलेगा। इसके अलावा एक तीसरा स्रोत है विदेशी यात्रियों के विवरण। जैसे आपने वेन सॉन्ग, फाहियान ये सब के बारे में सुना होगा, इब्न बतूता। तो ये है कौन? ये एक यात्री थे जो जैसे चीन के यात्री वेन शोंग है तो चीन के थे और वो भारत आए थे। अब जब उन्होंने यहाँ आया तो कुछ तो देखा होगा, तो सरल शब्दों में कहें तो वो एक डायरी मेंटेन करते थे। अब हमने हम भारत गए थे तो इस ईस्वी में गए थे, इस सन में गए थे, वो लिखते थे और हमने यहाँ ये ये चीज़ें देखी तो यहाँ के कल्चर्स, यहाँ के जो भी चीज़ें होती थी उसको वो लिख देते थे और उसी से हमको क्या पता चल जाता था कि भारत का इतिहास उस समय कैसा था, जो भी जानकारी थी सब कुछ पता चल जाता था। तो बेसिकली ये तीन चीज़ों के बारे में हम आज पढ़ेंगे। ये जो चार्ट आपको यहाँ पे दिख रहा होगा इसका पूरा डिटेलिंग करेंगे, बहुत सरल शब्दों में पढ़ेंगे, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो शुरू में कैसे करूँगा, आपको पहले कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, सब कुछ पढ़ाऊंगा और एट लास्ट मैं वो चीज़ बताऊंगा जो आपको ध्यान में रखना है, जो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो वो चीज़ मैंने हाईलाइट भी किया हुआ है और आपको अच्छे से फोकस करवा के बताऊंगा कि इसको याद रखना ही है, ठीक है। तो पहला आपका पुरातात्विक स्रोत। अब पुरातात्विक स्रोत के बारे में हमने ऊपर ऊपर से पढ़ लिया कि इसके अंतर्गत अभिलेख आते हैं, सिक्के आते हैं, स्मारक आते हैं, भवन, चित्रकला, मूर्तिकला इत्यादि आते हैं, जिससे हमको भारत के इतिहास के बारे में पता चलता है। तो पहले अभिलेख देख लेते हैं, अभिलेख क्या होता है। तो प्राचीन काल के जो शासक होते थे वो अभिलेखों के माध्यम से समाज को ज्ञान देते थे, ठीक है। तो वो अभिलेख पाषाण में, पाषाण का मतलब पत्थर हो गया, स्तंभ, स्तंभ मतलब ऐसे टावर जैसे स्तंभ ना, उसमें खुरेद कर लिख देते थे, दीवारों में, प्रतिमाओं में उत्कीर्ण करते थे। यहाँ पे इमेज में आप देख पा रहे हैं। तो ये है आपका अभिलेख।
इसके साथ साथ यहाँ पे आप देखेंगे तो ताम्रपत्र भी लिखा हुआ है। ताम्रपत्र क्या हो गया? तांबे का पत्र। जैसे आजकल हम कागज का पत्र उपयोग करते हैं ना, तो पहले ज़माने में वो टेक्नोलॉजी तो था नहीं, तो तांबे का पत्र उपयोग करते थे, तांबे में खोद कर लिखते थे। तो ये सारे चीज़ कहलाते हैं अभिलेख। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, अभिलेख क्या है ये आपको नहीं पूछेगा। इंपॉर्टेंट ये है कि सबसे प्राचीन अभिलेख कौन सा है और उस सबसे प्राचीन अभिलेख में किस बारे में उल्लेख है, इस तरीके से क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो यहाँ पे आप ध्यान देंगे, सबसे प्राचीन अभिलेख है मध्य एशिया के बोगस कोई से प्राप्त अभिलेख। अगर ईयर वाइज बात करेंगे तो 1400 ईस्वी पूर्व का ये अभिलेख है। 1400 ईस्वी पूर्व, पूर्व लिखा हुआ है, इस पे आप फोकस करेंगे, है ना। इसको मैं समझाऊंगा क्या है। लगभग 3500 साल पहले की बात है। तो देखिए अभी चल रहा है 2024, तो जीरो से शुरू होगा ना, एक दो तीन चार ऐसे करके 2024 चल रहा है। तो जीरो रेफरेंस किसको लिया गया है? ईसा मसीह के जन्म की बाद की घटनाओं को हम ईस्वी लिखते हैं और ईसा मसीह के जन्म के पहले की घटनाओं को हम ईस्वी पूर्व लिखते हैं। तो ईसा मसीह के जन्म को रेफरेंस मानकर जीरो लिया गया है, इसके पहले की घटनाओं को ईस्वी पूर्व और इसके बाद की घटनाओं को ईस्वी लिखा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो मध्य एशिया के जो बोगस काई से प्राप्त अभिलेख है वो सबसे प्राचीन अभिलेख है और इसमें जो वैदिक काल के देवता थे जैसे कि इंद्रदेव हो गया, वरुण देव हो गया, मित्र, नासत्य, इसके बारे में लिखा हुआ है। तो क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, एक तो ये हो गया कि सबसे प्राचीन अभिलेख कौन सा है, दूसरा बोगस कोई से प्राप्त अभिलेख में किन देवताओं का वर्णन है। ये दो तरीके से क्वेश्चन घुमाकर पूछ दिया जाएगा। अब एक और फैक्ट है यहाँ पर, भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख किसको माना जाता है? तो भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख है अशोक के अभिलेख, जो कि लगभग 300 ईस्वी पूर्व के आसपास का है। और ये अभिलेख कौन सी भाषा में लिखा गया है? उस समय हिंदी भाषा, इंग्लिश भाषा ये तो चलती नहीं थी, तो ये भाषा याद रख सकते हैं ब्राह्मी और खरोष्ठी में लिखा हुआ था अशोक के अभिलेख, ठीक है। सामान्यतः अभिलेख अगर आप देखेंगे तो संस्कृत, पाली इत्यादि भाषाओं में लिखा होता था। अशोक के अभिलेख आपको याद रखना कि ब्राह्मी और खरोष्ठी, यूनानी और माइक लिपियों में मिले हैं। तो ये जो ब्राह्मी और खरोष्ठी है वो है लिपि, ठीक है। तो ये लिपि आपको याद रख लेना है। भाषा और लिपि में आप समझते होंगे, जैसे भाषा हिंदी है, लिपि है देवनागरी, है ना, तो आप वो चीज़ समझ रहे होंगे। और जैसे जैसे हम इतिहास पढ़ते जाएंगे, जैसे हम मौर्य काल पढ़ेंगे तो इसको और डिटेलिंग में पढ़ेंगे, लेकिन अभी हम पढ़ रहे हैं पुरातात्विक स्रोत, भारतीय इतिहास के स्रोत, तो उस हिसाब से हम ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, बाद में रिपीट भी होगा और आपको और अच्छे से क्लियर होगा, है ना। आगे बढ़ते हैं। एक और फैक्ट है, मास्की और गुर्जरा ये एक ऐसा जगह है जिसके बारे में कई बार पूछा गया है। ये मास्की और गुर्जरा हो गया, यहाँ पर अशोक का नाम उल्लेख, मतलब जो अभिलेख पाया गया है उसमें अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख मिलता है, लेकिन यहाँ पर अशोक का जो उल्लेख है, उसके नाम का उल्लेख है, वहाँ पे अशोक नहीं लिखा हुआ है। अशोक को किस तरीके से लिखा है? देवनामप्रिय या फिर पियदसी, देवनामप्रिय पियदसी, इसको पूरा याद रखना इस तरीके से। इसका अर्थ होता है देवों का प्यारा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि अशोक के बारे में देवनामप्रिय पियदसी किस जगह से प्राप्त अभिलेख में लिखा हुआ है, तो मास्की, गुर्जरा, इसके अलावा निट्टूर, उदयगोलम, ये सब लिखा हुआ है। लेकिन ये मास्की और गुर्जरा जो है ज़्यादा फेमस है, इसके बारे में कई बार पूछा गया। अगला है, सर्वप्रथम अशोक के अभिलेख को किसने समझा, ये भी पूछ लिया जाता है। तो सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में, ज़्यादातर ये ईस्वी ईस्वी तो नहीं पूछा जाता, मैं पढ़ा दे रहा हूँ, जेम्स प्रिंसेप, नाम याद रखना, जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी लिपि में लिखित अशोक के अभिलेख को पढ़ा था। सबसे पहले जेम्स प्रिंसेप ने अशोक की लिपि को पढ़ा था। तो अभिलेख के बारे में इतना याद रख लेना काफ़ी है। अब यहाँ पर एक और याद रख सकते हैं कि सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हाथी गुम्फा अभिलेख में लिखित है। उसी तरीके से सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य एरण अभिलेख, उस समय शासक थे भानुगुप्त से प्राप्त, है ना। तो भानुगुप्त शासक थे, तो यहाँ पे लिखा हुआ है भानुगुप्त से प्राप्त एरण अभिलेख में हमको सती प्रथा का पहला उल्लेख मिलता है। तो ये कुछ प्रमुख अभिलेख है, जैसे इस चार्ट में आप पढ़ सकते हैं। हाथी गुम्फा अभिलेख, ये कलिंग के शासक थे खारवेल, तो खारवेल शासक के नाम भी आप ध्यान रख सकते हैं। खारवेल के शासक की घटनाओं का क्रमबद्ध विवरण इसमें हमको मिलता है। दूसरा आपका जूनागढ़ अभिलेख, शासक रुद्रदामन, इसमें रुद्रदामन की विजयों और कृतित्व का विवरण मिलता है। तो ये सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता हूँ। हाथी गुम्बा अभिलेख, इसके बारे में बस ये पूछ दिया जाएगा कि इस, किस शासक का था, तो खारवेल। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय के शासनकाल का ये अभिलेख है और इसमें हर्ष एवं पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध का विवरण मिलता है। भीतरी स्तंभ लेख ये स्कंदगुप्त शासक के काल का है और इसके जीवन की अनेक महत्वपूर्ण घटनाओं का विवरण इसमें मिलता है। तो इस तरीके से ये जो सारे अभिलेख है इसको बस एक बार पढ़ लीजिएगा और जो चीज़ मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया है ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला जो टॉपिक है वो है सिक्के, ठीक है। तो पहले ज़माने के सिक्के में भी क्या है, बहुत सारी चीज़ों का उल्लेख मिलता था। इतिहास से इतिहास के बारे में हमको सिक्कों से भी जानकारी मिल जाती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे प्राचीन राजाओं द्वारा ढलवाए गए सिक्कों से भी प्रचुर ऐतिहासिक जानकारी उपलब्ध होती है। सिक्के जो है साधारणतः 200 ईस्वी पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक जो जनरली चली उसमें भारतीय इतिहास का ज्ञान हमें मुख्य रूप से मिलता है। अब सिक्के अगर आप पुराने ज़माने के देखेंगे तो आज के सिक्के तो आपको दिखेगा कॉपर का दिखेगा, लोहे का दिखेगा, लेकिन पहले ज़माने के जो सिक्के होते थे वो सोने, चांदी, तांबा, सीसा इत्यादि से बनते थे। प्राचीनतम सिक्कों को आहत सिक्के कहा जाता था। अब ये आहत सिक्के आजकल तो टेक्नोलॉजी इतना है कि मशीन से सिक्के बना दिए जाते हैं। आहत सिक्के मतलब पहले पंच मार कर, ठप्पा मार कर बना दे, बनाया जाता था, हाथों से बनाया जाता था। तो चूंकि थप्पा मारकर बनाया जाता था उसी कारण इसको भारतीय भाषाओं भाषाओं में आहत मुद्रा भी कहा जाता था। ठीक, जो इंपॉर्टेंट रहेगा मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पर सिक्के में इंपॉर्टेंट क्या है कि सर्वाधिक सिक्के किस काल में बने, तो सर्वाधिक सिक्के मौर्य उत्तर काल में बने। मौर्योत्तर मतलब मौर्य काल के बाद, मौर्य उत्तर है ना, तो मौर्योत्तर काल में सबसे ज़्यादा सिक्के बने, जिसमें मुख्यतः सीसा, चांदा, तांबा इत्यादि के सिक्के बने। सात वाहनों ने सीसे तथा गुप्त शासकों ने सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी किए। ये जो फैक्ट है वो इंपॉर्टेंट है। किस काल में सोने के सिक्के सबसे ज़्यादा जारी हुए ऐसा पूछा जाता है, तो गुप्त काल में सोने के सिक्के सबसे ज़्यादा जारी किए गए। अब इस सिक्के से संबंधित एक और क्वेश्चन आता है कि आ, कौन से शासक का जो सिक्का है उसमें उस शासक को वीणा बजाते हुए दिखाया गया, तो समुद्रगुप्त, याद रख लेना है ना। समुद्रगुप्त की वीणा बजाते हुए एक मुद्रा मिली, जिससे हमको ये पता चलता है कि समुद्रगुप्त जो है संगीत प्रेमी था। और समुद्रगुप्त के बारे में हम और जब पढ़ेंगे इतिहास में तो इसके बारे में और डिटेलिंग करेंगे। तो हम सिक्के से संबंधित यहाँ पे ये देख लेते हैं कि समुद्रगुप्त की वीणा बजाते हुए हमको मुद्रा मिली थी, जिसमें हमको ये पता चला कि समुद्रगुप्त संगीत प्रेमी था। सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस न्यूमिस्मेटिक्स, ठीक है, ये देखेंगे क्या है, न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है। प्रोनाउंसिएशन देख लेना, थोड़ा अलग टाइप का है। अब यहाँ पे हम अभिलेख के बारे में भी हम एक फैक्ट छोड़ गए थे कि अभिलेख के अध्ययन को एपिग्राफी कहा जाता है। तो अगर इस तरीके से क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो भी आप इसको याद रख सकते हैं। अगला है स्मारक और भवन। अब स्मारक और भवन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको स्मारक और भवन में ये याद रखना है कि किस तरीके की शैली का जो मंदिर है वो कहाँ पे बनाया जाता था, है ना। इसी तरीके से क्वेश्चंस आता है। स्मारक और भवन में आपको ये पता चल जाएगा कि स्मारक और भवन से भी हमको इतिहास की जानकारी आ, मिलती है। जैसे हड़प्पा, मोहनजोदड़ो इत्यादि की खुदाई में बहुत सारे भवन प्राप्त हुए हैं, जहाँ से हमको इतिहास की जानकारी मिलती है। अब सबसे इम्पोर्टेंट ये फैक्ट हो जाता है कि जैसे मंदिर की बात करें तो उत्तर भारत के मंदिर जो है नागर शैली में निर्मित, मध्य भारत के मंदिर बेसर शैली में तथा दक्षिण भारत के जो मंदिर है वो द्रविड़ शैली में निर्मित है। तो आप इस तरीके से मैपिंग करके याद रख लेना कि उत्तर में नागर शैली, बेसर शैली, तो बीच बीच का हिस्सा है ना, तो बीच से ब से बीच, ब से बेसर, ऐसे याद रखना। द्रविड़ शैली, नीचे साउथ में द्रविड़ शैली, ऊपर में नागर शैली। अब ये जो शैली है बस इसी तरीके से याद रखना कि भारत के उत्तर में जितने भी मंदिर पाए जाते हैं साधारणतः ये देखते हैं कि वो नागर शैली का बना होता है, बीच में बेसर शैली का, और नीचे साउथ इंडिया में अगर आप देखेंगे तो द्रविड़ शैली के जो मंदिर है वो पाए जाते हैं। तो मंदिर के शैलियों का अगर आप दृश्य देखेंगे तो नागर शैली का कुछ इस प्रकार है, द्रविड़ शैली का इस प्रकार है, बेसर शैली का इस प्रकार है। हालांकि इतना डिटेलिंग में जाने का मतलब है नहीं, आपके टॉपिक से आप भटक जाएंगे, ये सब पढ़ना अभी है नहीं। हमको सिंपली ये पढ़ना है कि कौन सी शैली कौन सी जगह में पाया जाता है। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन बन सकता है, जैसे कि पूछा जाता है जनरली कि दक्षिण भारत में जो तंजौर का राज राजेश्वर मंदिर है वो कौन सी शैली है, तो आप कैसे गेस कर पाएंगे? जैसे आप देखेंगे दक्षिण की बात हो रही है, आप समझ जाएंगे कि दक्षिण में जो मंदिर बनता है वो तो द्रविड़ शैली का है, तो यहाँ से आप उसको गेस कर पाएंगे कि द्रविड़ शैली का है। तथा उत्तर भारत में खजुराहो का कंदारिया महादेव का मंदिर नागर शैली। अब यहाँ पर लिखा हुआ है उत्तर भारत, तो आप गेस कर पाएंगे नागर शैली। तो ये एक दो ऐसे फैक्ट हैं जो कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, इसको आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला जो टॉपिक है वह मूर्तियों के बारे में। तो प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में हमें मूर्तियों से भी बहुत कुछ जानकारी मिल जाती है। मूर्तियों का निर्माण कब शुरू हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मूर्तियों का निर्माण कुषाण काल से प्रारंभ हुआ तथा गुप्त व गुप्तोत्तर काल में मूर्तियों का विकास और तेजी से हुआ और इसके साथ साथ जनसाधारण में धार्मिक भावनाओं को व्यक्त करने के लिए मूर्तियां काफ़ी फेमस था उस समय, है ना। इसलिए मूर्ति अगर आप देखेंगे तो बुद्ध की, जैन की, भगवानों की, विष्णु की, है ना, विष्णु शंकर, ऐसे मूर्तियां आपको ज़्यादा मिलती हैं क्योंकि धर्म धर्म से रिलेटेड थी, है ना। अब यहाँ पे आप देखेंगे कुषाण काल की मथुरा कला। कुषाण काल में दो तरीके की कला आपको देखने को मिलेगा, मथुरा कला और गांधार कला। ये बहुत फेमस था। अगर आप देखेंगे मूर्तियों को, मथुरा कला, गांधार कला, ये सब आपको दिखेगा। अब इसमें आपको ये डिटेलिंग में नहीं जाना है कि मथुरा कला क्या है, गांधार कला क्या है। अभी हम स्रोत पढ़ रहे हैं, तो अभी आपको क्या याद रखना है कि मथुरा कला, मथुरा कहाँ है? भारत में। तो मथुरा कला जो है स्वदेशी था, जबकि गांधार कला विदेशी। गांधार आज के अफगानिस्तान के आसपास गांधार है, तो गांधार कला अब तो विदेश हो गया ना अफगानिस्तान, तो गा, गांधार कला विदेशी। बस इतना एक तो फैक्ट याद रखना कि कुषाण काल से चालू हुआ। कुषाण काल में दो तरीके से कला चलती थी, एक मथुरा कला, एक गांधार कला। मथुरा कला को हम देखते हैं तो मथुरा कला स्वदेशी है और गांधार कला जो है विदेशी है। बस इतना आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला है चित्रकला। तो चित्रकला में भी बहुत कुछ नहीं है। चित्रकला में बस ये याद रख लेना कि चित्रों से हमको इतिहास के बारे में जानकारी मिलती थी। फेमस चित्रकला के बारे में अजंता। अब अजंता से जो चित्र मिले थे, अगर पूछ दिया उसके बारे में कि किस तरीके के चित्र मिले थे, तो वो ध्यान में रख सकते हैं। जैसे कि माता और शिशु का चित्र, मरनासन राजकुमारी का चित्र, ये मरनासन राजकुमारी का चित्र है, ये माता और शिशु का चित्र है। अगर आप देखेंगे तो ये माता और शिशु है जो ये बुद्ध के सामने यहाँ पे आपको दिखेंगे। तो ये गूगल से मैंने बहुत मुश्किल से खोज के आपको दिखाने के लिए लाया है। अजंता गुफाओं की चित्रकला आप देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से चित्रकला आपको दिखेगा। तो मानवीय मानवीय भावनाओं की सुंदर अभिव्यक्ति मिलती है हमको अजंता के चित्रों में। अजंता कहाँ है? महाराष्ट्र में है। अब अजंता से आपको बस ये एक दो फैक्ट याद रखना कि अजंता में जो चित्रकला है माता और शिशु, मरनासन राजकुमारी, ये फेमस है और ये जो है गुप्त काल की कलात्मक उन्नति को आभास, पूर्ण आभास मिलता है, मतलब गुप्त काल से संबंधित है। अगला है अवशेष। अवशेष से प्राप्त मुहरों से प्राचीन भारत का इतिहास लिखने में बहुत सहायता मिलती है। हड़प्पा मोहनजोदड़ो से प्राप्त मुहर उनके धार्मिक अवस्थाओं का ज्ञान होता है। बसाड़ से प्राप्त मिट्टी की मुहरों से व्यापारिक श्रेणियों का ज्ञान होता है। तो यहाँ पे जो बासाड़ है, बासाड़ से एक जो मुहर प्राप्त हुए, इससे ये पता चला कि व्यापार वगैरह होता था। तो अवशेष से भी हमको जानकारी मिल गई। ठीक है, बस इतना याद रखना है, अवशेष में इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। आगे बढ़ते हैं, साहित्यिक स्रोत अगला टॉपिक है। साहित्यिक स्रोत में भी हम दो प्रकार से इसको विभाजित करके पढ़ेंगे। एक तो है आपका धार्मिक साहित्य, धार्मिक साहित्य जो साहित्य धर्म से जुड़ा हो, और अगला है धर्मेतर साहित्य। धर्मेतर मतलब धर्म से इतर, उससे हटकर। धार्मिक साहित्य में जैसे कि आपका महाभारत हो गया, रामायण हो गया, जैन धर्म के जो साहित्य हो गया, बौद्ध धर्म के साहित्य हो गया, धार्मिक साहित्य हो गया। धर्मेतर मतलब धर्म से इतर हो गया, जैसे अर्थशास्त्र चाणक्य ने लिखा था, वो किसी धर्म से रिलेटेड नहीं है, लेकिन अर्थशास्त्र से भी हमको भारत के बारे में बहुत कुछ जानकारी मिलती है। तो स्रोत में धार्मिक और धर्म इतर, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। धार्मिक साहित्य में ब्राह्मण तथा ब्राह्मणेतर ग्रंथों की चर्चा की जाती है। ब्राह्मण और ब्राह्मणेतर मतलब ब्राह्मण से इतर। तो आपको इतना डिटेलिंग नहीं जाना है, सीधे सीधे हम टॉपिक में आएंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा है, ब्राह्मण ग्रंथों में वेद, उपनिषद, रामायण, महाभारत, पुराण तथा स्मृति ग्रंथ इत्यादि आते हैं, जबकि ब्राह्मणेतर ग्रंथ में बौद्ध और जैन साहित्य से संबंधित रचनाओं का उल्लेख किया जाता है। तो ब्राह्मण साहित्य मतलब हम लोग वही सब वेद वेद के बारे में बात करेंगे। तो ब्राह्मण साहित्य में हम आएंगे तो सबसे पहले वेद के बारे में जिक्र करेंगे। तो वेद चार प्रकार के होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद तथा अथर्ववेद। तो सीधे सीधे इसके नाम को आप याद रखेंगे, वेद चार हुए टोटल चार, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। और इन चारों वेद को संहिता कहा जाता है। तो ये कुछ एक दो ऐसे फैक्ट हैं जो महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि वेद चार हैं, चारों के नाम, और इन चारों वेद को क्या कहा जाता है? संहिता कहा जाता है। अब चूंकि इन वेदों के अंदर से क्वेश्चन आते हैं, इसलिए इन वेदों का हम डिटेलिंग करेंगे। पहला है आपका ऋग्वेद। ऋग्वेद का टाइम पीरियड माना जाता है लगभग लगभग 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व तक। अब ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है, पहला ऋग्वेद है ना, सबसे प्राचीन। तो पूछा जा सकता है सीधे क्वेश्चन कि निम्न में से सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद या सामवेद? तो सबसे पहला प्राचीन वेद है ऋग्वेद। अब यहाँ पर ऋग का अर्थ होता है छंद या चरण से युक्त मंत्र, और यह एक ऐसा ज्ञान है जो ऋचाओं से बद्ध है, इसलिए इसे ऋग्वेद कहा जाता है। जो ऋग्वेद के अगर आप संधि विच्छेद करेंगे तो ऋग का अर्थ होता है छंद, ठीक है, या फिर आ, एक चरण युक्त मंत्र, चरण मतलब चरणों में गुथा हुआ, जिसको कहा जाता है ऋचाओ। तो ऋचाओं से बद्ध होने के कारण इसको ऋग्वेद कहा गया। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं, कितने सूक्तियां हैं, कितने ऋचा हैं, कभी-कभी पूछ दिया जाता है। तो ऋग्वेद में 10 मंडल और 1028 सूक्ति है, ये याद रख लेना। ऋचाओं के बारे में उतना नहीं पूछा जाता, 10,580 ऋचाएं हैं। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन है जो पूछा जाता है, जैसे कि ऋग्वेद को जो पढ़ेगा, जो अगर एक सिंपल सी बात करें तो मंत्रों को कौन पढ़ता है? ब्राह्मण। उसी तरीके से ऋग्वेद को पढ़ने वाला ब्राह्मण या फिर ऋषि, उसको हम क्या कहते हैं? तो ये क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। ऋग्वेद पढ़ने वाले ऋषि को कहा जाता है होत्री। इसको आप याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे ऋग्वेद का पहला एवं दसवां मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया, ये इतना ही इंपॉर्टेंट नहीं है। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सविता को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है। तो गायत्री मंत्र जो है वो ऋग्वेद से लिया गया है, तीसरे मंडल में इसके बारे में जानकारी मिलती है। नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है तथा दसवां मंडल चातुर्वर्ण्य समाज की संकल्पना का आधार है, ये याद रखना। चातुर्वर्ण्य में जैसे कि जाति में जो चार समाज ना, चतुर्वर्ण, आपका ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इसके बारे में ऋग्वेद के दसवें मंडल में हमको जानकारी मिलती है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रख लेना। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला है आपका यजुर्वेद। यजुर्वेद क्या है? यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों या विधाओं का संकलन मिलता है। मतलब यजुर्वेद जो है नियम, कर्मकांड और जितने भी विधान हैं इससे संबंधित यजुर्वेद में हमको जानकारी मिलता है। यजुर्वेद जो है पद्य के साथ साथ गद्य दोनों में है, है ना, मतलब गद्य और पद्य ये दोनों, पद्य मतलब कविताओं के रूप में, तो ये दोनों में है। अब हमने देखा था कि ऋग्वेद को जो पढ़ता है ऋषि उसको हम कहते हैं होत्री, तो यजुर्वेद को जो पढ़ता है उसको क्या कहते हैं?
अधर्व्यु, ये याद रख लेना आप, ठीक। तो यहाँ पर यजुर्वेद की जो प्रमुख उपनिषद है, कठोपनिषद, ईशोपनिषद और श्वेताश्वरोपनिषद, मैत्राई उपनिषद, इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। बस इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका सामवेद। सामवेद, साम का अर्थ होता है गान। जहाँ भी सामवेद आएगा आप समझ जाना कि संगीत से संबंधित है ये। साम, शाम का अर्थ होता है ज्ञान और संगीत से संबंधित है, इसलिए भारतीय संगीत का जनक भी सामवेद को कहा जाता है। जो सात स्वर है ना, सा रे ग म प ध नि सा, उसकी उत्पत्ति किससे हुई अगर पूछा जाए तो साम याद रखना। स से साम, स से संगीत और स से सा रे ग म प ध नि सा। इस तरीके से आप कुछ भी ट्रिक बना लो, याद कर लो, लेकिन इतना तो आपको याद रखना ही है। और साम वेद को जो पढ़ता है उसको क्या कहता है, उद्गाता कहलाता है। अब गाना से संबंधित है तो लास्ट में गाता जोड़ देना, उद्गाता। अब आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका अथर्ववेद। इसकी रचना अथर्व और अंगिरस नामक ऋषि ने किया था, जिसे कारण इसका जो नाम हो गया वो अथर्ववेद पड़ा। और इसको एक अथर्व अथर्वागिरिश क्या है, अथर्वागिरस, इस वेद से भी जाना जाता है, इस नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि अथर्व और अंगिरस इन दोनों ऋषि ने इसका निर्माण किया। तो दोनों के नाम को आप जोड़ देंगे तो अथर्वागिरस, इस तरीके से नाम भी इसको दिया गया है। अब अथर्ववेद में आपका जो जादू टोना, तंत्र मंत्र, बहुत सारे अंधविश्वास से संबंधित जानकारी अथर्ववेद से हमको मिलती है। तो ऋग्वेद सबसे प्राचीन आपका, उसके बाद यजुर्वेद आ जाता है, जितने भी नियम वगैरह हो गया, सामवेद आ गया संगीत से संबंधित, और अथर्ववेद जादू टोना इत्यादि से संबंधित। ये इतना थोड़ा थोड़ा याद रख लेना, ठीक है। अब उसके बाद हम देखेंगे अथर्ववेद के एक उपनिषद है मुंडकोपनिषद। अब मुंडकोपनिषद के अलावा यहाँ पे प्रश्नोपनिषद, मांडुक्योपनिषद ये सब है, लेकिन ये जो मुंडकोपनिषद है ये इसलिए आपको याद रखना है कि भारत का जो राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है सत्यमेव जयते, ये अथर्ववेद से लिया गया है। तो आपको क्वेश्चन क्या पूछा जाता है जनरली कि आपका जो भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है सत्यमेव जयते, वो कौन से उपनिषद से लिया गया है? तो याद रखेंगे मुंडकोपनिषद। और ये जो मुंडकोपनिषद है वो अथर्ववेद के अंतर्गत ही एक उपनिषद है। इतना आपको अथर्ववेद में ध्यान रखना है। आगे हम बात करते हैं ब्राह्मण ग्रंथ, इनकी जो रचना है ब्राह्मण ग्रंथ संहिताओं की व्याख्या हेतु सरल गद्य में करने के लिए की गई है। संहिता हम किसको बोलते हैं? हमने देखा कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, तो ये जो चारों है उसको हम संहिता कहते थे। तो उसको समझने के लिए, सरल शब्दों में समझने के लिए या फिर आ, उसको और रोचात्मक बनाने के लिए ब्राह्मण ग्रंथ की रचना की गई। अब ये जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो आ, सरल गद्यों में है। ब्रह्म का अर्थ होता है यज्ञ, और इस प्रकार से अगर आप देखेंगे तो यज्ञ के विषय का प्रतिपादन करने वाला ग्रंथ को कहते हैं हम ब्राह्मण ग्रंथ। ठीक, प्रत्येक वेद के लिए अलग-अलग ब्राह्मण ग्रंथ है। जैसे अगर हम देखेंगे ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है आपका ऐतरेय ब्राह्मण, कौशिकी ब्राह्मण, आपका यजुर्वेद, ये आप इतना डिटेलिंग मत जाना, शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद, सिंपली आप यजुर्वेद याद रखना। तो यजुर्वेद में एक आता है आपका शतपथ ब्राह्मण। अब ये जो शतपथ ब्राह्मण है ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। उसके अलावा सामवेद में इतने सारे आपका ब्राह्मण ग्रंथ है, अथर्ववेद में एकमात्र है गोपथ ब्राह्मण। तो ये सब क्या है, संहिता को समझने के लिए बनाया गया है, जिसको हम कहते हैं ब्राह्मण ग्रंथ। प्राचीन इतिहास के साधक के रूप में वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद शतपथ ब्राह्मण का स्थान है। तो ऋग्वेद के बाद ये जो शतपथ ब्राह्मण है यजुर्वेद के अंतर्गत जो आता है, इसका प्राचीन इतिहास के साधक के रूप में ऋग्वेद के बाद स्थान है शतपथ ब्राह्मण का। अगला है आरण्यक। तो आरण्यक, अरण्य का मतलब क्या होता है? जंगल। अब इसको आरण्यक क्यों कहा जाता है? जंगल में पढ़े जाने के कारण। जंगल में इसे पढ़ा जाता था, जंगल में पढ़े जाने के कारण इसका नाम हो गया आरण्यक। आरण्यक शब्द की उत्पत्ति किससे हुई है? अरण्य से, जिसका नाम, जिसका अर्थ हो जाता है जंगल। ब्राह्मण ग्रंथ का ये अंतिम भाग है। दार्शनिक एवं रहस्यात्मक विषयों का इसमें वर्णन मिलता है, मतलब चिंतनशील चीज़ों का वर्णन यहाँ पर मिलता है, जिसके बारे में कोई लॉजिकल चीज़ें हो, कोई फिलोसफिकल चीज़ें हैं, इसके बारे में यहाँ पर वर्णन मिलता है। जंगल में पढ़े जाने के कारण इसको अरण्य कहा जाता है। इसमें कुल उपलब्ध इस समय जो आरण्यक है उसकी संख्या कुल सात है। अब ये सातों के नाम उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एक दो लाइन ही यहाँ पर पढ़ लीजिएगा। अब फिर है अगला उपनिषद। उपनिषद के बारे में हम याद रख सकते हैं, उप का अर्थ होता है समीप और निषद का अर्थ होता है बैठना, अर्थात समीप बैठकर पढ़ाया जाता था इसको। उप समीप, निषद मतलब बैठना। तो समीप बैठकर कौन पढ़ाता था? गुरु चेला को। तो जिस रहस्य विद्या का ज्ञान गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया गया उसको कहा गया उपनिषद। ये याद हो जाएगा। वैदिक साहित्य के अंतिम भाग होने के कारण इसे वेदांत भी कहा जाता है। एक होता है, बाद में हम पढ़ेंगे आगे वेदांग, और यह है वेदांत, दोनों में डिफरेंस है, है ना। तो वैदिक साहित्य के अंत के कारण वेद अंत वेदांत, ठीक।
उपनिषद में उत्तर वैदिक काल की रचनाएँ हैं। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, जैसे कि हमने पढ़ा था मुंडक उपनिषद, मुंडक उपनिषद से लिया गया है भारत का आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते। बस इसमें इतना याद रखना। फिर ये जो है ये तो वेदांत था, एक अगला है वेदांग। ये वेदांग क्या है? वेदों को समझने के लिए वेदांग की रचना की गई है। किसको समझने के लिए? वेदों को समझने के लिए। अब कुल जो है छह वेदांग हैं। वेदांग की संख्या अगर आपको पूछा जाए तो छह याद रख लेना। अब इसको एक बार पढ़ लेना, छह वेदांग कौन कौन से? शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योति। इस तरह से ये छह वेदांग है, इसको आप याद रख लेना। फिर हम आएंगे महाकाव्य। महाकाव्य महाभारत के बारे में आपने पढ़ा होगा। रामायण को हम क्या कहते हैं? आदि काव्य कहते हैं। तो इससे भी हमको भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। तो महाभारत के संबंध में जनरली पूछा जाता है कि इसके रचयिता कौन है, तो इसके रचयिता है महर्षि वेदव्यास। उसी तरीके से रामायण के रचयिता है वाल्मीकि। ठीक, अब यहाँ पे आप याद रखेंगे कि इसको महाभारत क्यों कहा जाता है। कुछ फैक्ट हम देख लेते हैं। जब वेदव्यास ने इसकी रचना की थी तो पहले केवल आठ हज़ार आठ सौ श्लोक थे, फिर इसकी संख्या बढ़ गई बाद में। तो जब ये पहले इसमें श्लोक कम थे तो इसको जय संहिता कहा जाता था। तो महाभारत का एक और नाम अगर क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो याद रखेंगे जय संहिता। बाद में ये साढ़े आठ हज़ार लगभग अट्ठासी सौ श्लोक थे ना, वो बढ़कर कितना हो गया था? चौबीस सौ श्लोक हो गया था। और बाद में फिर भी इस तरीके से बढ़ते बढ़ते वो एक लाख श्लोक हो गया। इसलिए एक लाख श्लोक पूरा होने के कारण इसको शतसाहस्त्री संहिता या महाभारत कहा जाने लगा। अब महाभारत क्यों? क्योंकि महाभारत में भरत नाम के जो प्रसिद्ध राजा थे उसके वंशजों की कथा है। अगर आपने महाभारत देखा होगा तो देखा होगा कि भरत के वंशज आगे शांतनु, शांतनु के बाद जितने भी आगे आए कौरव पांडव, इनकी ही कथा है। इसके कारण इसको महाभारत कहा गया। इसके मूल कथाओं में कौरव और पांडवों का ही उल्लेख मिलता है, ये सब आपको पता ही होगा। और युद्ध जो है अट्ठारह दिन चला, इस तरीके से आप याद रखेंगे कि महाभारत महाकाव्य में अट्ठारह पर्व, पर्व मतलब एक तरह से खंड समझ लो, अट्ठारह पर्व में ये अभी व्यक्त है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या क्या है, एक तो महाभारत लिखा किसने, वेद व्यास ने लिखा। इसका पुराना नाम क्या था, जय संहिता, ये इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ अब इसमें एक लाख श्लोक है, जिसके कारण इसको सह शतसाहस्त्री संहिता कहा जाता है, महाभारत कहा जाता है। और महाभारत में पर्वों की संख्या अट्ठारह, इतना याद रख लेना। फिर आपका रामायण, तो रामायण में आप याद रखेंगे महर्षि माल वाल्मीकि जी के द्वारा ये रचित है। इसमें पहले छः हज़ार श्लोक थे, बाद में बढ़कर बारह हज़ार श्लोक हो गए और अंततः इसमें चौबीस हज़ार श्लोक हो गए हैं। इसकी रचना टाइम पीरियड उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आदि काव्य भी कहा जाता है, ये याद रख लेना।
अब आगे बढ़ते हैं पुराण। पुराण क्या चीज़ है? तो पुराण के बारे में जनरली पुराण की संख्या के बारे में पूछ दिया जाता है, या तो फिर पुराण के रचयिता कौन है? तो पुराण के रचयिता एक लोमहर्ष नामक ऋषि थे और उनके पुत्र थे उग्रश्रवा। तो इन दोनों ने संयुक्त रूप से किया। पुराणों के बारे में इनके रचयिता का नाम याद रख लेना, लोमहर्ष और उनके पुत्र उग्रश्रवा। ये पुराण के रचयिता है। भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद्ध विवरण, जितने भी ऐतिहासिक कथा है भारतीय इतिहास में उसका क्रमबद्ध विवरण मिलता है। जैसे आपने सुना होगा विष्णु पुराण, पहले जब हम छोटे थे तो विष्णु पुराण टीवी में भी आता था, तो उसमें क्रमबद्ध विवरण था। जैसे विष्णु के पहला अवतार कौन, दूसरा अवतार कौन, तीसरा अवतार कौन, पूरा क्रमबद्ध विवरण हमको मिलता था। तो वो हो गया आपका पुराण। पुराणों की संख्या टोटल कितना है? अट्ठारह। अब पुराण में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे प्राचीन पुराण कौन है? तो सबसे प्राचीन पुराण माना जाता है मत्स्य पुराण को। यही इंपॉर्टेंट है जो कि पूछने लायक है, ठीक, इतना याद रख लेंगे। आगे बढ़ते अगला है आपका ब्राह्मणेतर साहित्य। जो भी हमने अब धार्मिक साहित्य पढ़ लिया उसके बाद हम पढ़ेंगे ब्राह्मणेतर साहित्य, जैसे कि बौद्ध साहित्य हो गया, जैन साहित्य हो गया। तो बौद्ध और जैन में भी कुछ कुछ ही पूछे जाते हैं, वही हम पढ़ लेंगे। बौद्ध साहित्य में आप क्या रख लें कि भारतीय इतिहास में बौद्ध साहित्य का विशेष महत्व है, उसको हमको प्राचीन भारत के बारे में बहुत कुछ जानकारी मिल जाता है। अब यहाँ पे आप याद रखेंगे कि सबसे प्राचीन बौद्ध ग्रंथ को कहा जाता है त्रिपिटक। इसके तीन, इनके नाम है आपका त्रिपिटक में तीन याद रखना, त्रिपिटक तीन, तीन से बना है त्रिपिटक। तो इनके नाम है त्रिपिटक में सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। त्रिपिटक में कौन कौन से? सुत्त, विनय और अभिधम्म। सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक के अंतर्गत क्या क्या आता है? सुत्त पिटक में बुद्ध के धार्मिक विचारों और वचनों का संग्रह है, बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि बौद्ध धर्म का इंसाइक्लोपीडिया किसको कहा जाता है, तो सुत्त पिटक। विनय पिटक में क्या है? विनय नियम जो भी होता है बौद्ध धर्म का नियम और जो आपका बौद्ध से संबंधित जो भी अभिलेख वगैरह उल्लेख है, इसका यहाँ पे जानकारी हमको मिलता है। अगला है आपका अभिधम्म पिटक। तो अभिधम्म पिटक में बौद्ध दर्शन की विवेचना तथा दार्शनिक सिद्धांत का उल्लेख है। तो आप कुछ कुछ ही याद रख लेना थोड़ा सा कि विनय पिटक में बौद्ध धर्म के नियम का उल्लेख है, सुत्त पिटक में इनके विचारों और वचनों का उल्लेख है और अभिधम्म पिटक में दार्शनिक सिद्धांत का उल्लेख है। हालांकि ये डिटेलिंग नहीं पूछा जाता, बस ये पूछ दिया जाता है कि त्रिपिटक के अंतर्गत कौन कौन से आते हैं, तो सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, इतना याद रखना। और यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, बुद्ध की शिक्षाओं को संकलित करने के लिए इन्हें तीन भागों में बांटा गया। इन त्रिपिटकों की रचना बुद्ध के निर्वाण प्राप्त करने के बाद हुई। निर्वाण प्राप्त मतलब जब बुद्ध जी का देहांत हो गया। अब अगला है, जातकों में बुद्ध के पूर्व जन्मों, जन्मों की काल्पनिक कथाएं। तो एक और रचना जातक जो है, इसको किसको आपको याद रखना कि जातक है क्या? तो बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाओं को कहा जाता है जातक। बस इतना इसमें याद रखने लायक है। अगला है जैन साहित्य। तो प्राचीन जैन साहित्य को कहा जाता है आगम। डायरेक्ट पूछा जा सकता है प्राचीन जैन साहित्य को क्या कहा जाता है, तो आगम प्राचीन जैन साहित्य को कहा जाता है। इनकी रचना जैन धर्म के श्वेतांबर संप्रदाय ने किया था। तो जब हम जैन धर्म पढ़ेंगे, आपने अगर पढ़ लिया होगा तो आपको पता होगा कि जैन धर्म में श्वेतांबर और दिगम, दिगंबर जैसे अलग-अलग संप्रदाय थे। श्वेतांबर वे जो श्वेत वस्त्र पहनते थे और कम कट्टर थे, दिगंबर जो वस्त्र नहीं पहनते थे और जो अधिक कट्टर थे। तो श्वेतांबर और दिगंबर जो ऐसे संप्रदाय हैं, तो इसमें से जो श्वेतांबर संप्रदाय हैं उन्होंने प्राचीन जैन साहित्य आगम की रचना किया। अब यहाँ पर एक कल्प सूत्र भी याद रखना कि जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कल्पसूत्र से प्राप्त होता है, जिसकी रचना भद्रबाहु ने किया था। तो कल्पसूत्र क्या है, जैन धर्म के इतिहास के बारे में हमको पता चलता है और इसकी रचना भद्रबाहु ने किया था। बस ये एक दो फैक्ट है जो आपको ध्यान में रखना है। अगला है लौकिक साहित्य। अब ये लौकिक साहित्य में सिंपली साहित्य का नाम और उसकी रचना किसने किया था, बस ये याद रख लेना। जैसे कि पहला अर्थशास्त्र, तो चाणक्य को कौटिल्य भी कहा जाता था। अर्थशास्त्र जो है चाणक्य द्वारा लिखा गया था। अब ये जो अर्थशास्त्र है, चंद्रगुप्त मौर्य उस समय जो थे चाणक्य के समय चंद्रगुप्त मौर्य राजा, तो उस समय वहाँ के समाज के जो स्थिति थी, राजनीतिक व्यवस्था वगैरह है, उसके बारे में उल्लेख था। तो अर्थशास्त्र किसने लिखा? कौटिल्य। चंद्रगुप्त के गुरु भी थे चाणक्य, उसने लिखा था। फिर आपका मुद्रा राक्षस विशाखा दत्त द्वारा लिखा गया। सिंपली इसी तरीके से याद रखना कि मुद्रा राक्षस विशाखा दत्त ने लिखा था। अब इसमें चाणक्य व चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा नंद वंश के विनाश काल के बारे में बताया गया है, ये ऐसा नहीं पूछा जाता। एक है आपका अष्टाध्यायी। तो अष्टाध्यायी किसने लिखा? अष्टाध्यायी पाणिनि की अष्टाध्यायी ऐसे करके हम पढ़ते हैं। तो पाणिनि कौन थे? जिन्होंने हिंदी के व्याकरण और व्याकरण से संबंधित बहुत कुछ हमको बताया। फिर आपका मालविकाग्निमित्र, ये कालिदास ने लिखा है, बस ये याद रखना। फिर है हर्षचरित, बाणभट्ट ने हर्षचरित को लिखा। महाभाष्य पतंजलि ने लिखा। प्रियदर्शिका नागानंद व रत्नावली हर्षवर्धन राजा थे, इन्होंने लिखा। और पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई ने लिखा। इस ग्रंथ में पृथ्वीराज चौहान की उपलब्धियों के बारे में बताया गया। तो ये इंपॉर्टेंट है, पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई ने लिखा।
विदेशी यात्रियों का विवरण। विदेशी यात्रियों में भी सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, कुछ कुछ को हम देख लेते हैं। पहला देख लेते हैं हेरोडोटस, ये पाँचवीं शताब्दी के आसपास थे। हेरोडोटस को इतिहास का पिता भी कहा जाता है। इन्होंने हिस्टोरिका नामक ग्रंथ लिखा था। अब चूंकि इसको इतिहास का पिता कहा जाता है, इसके बारे में बस थोड़ा सा याद रख लेना। फिर आपका प्लिनी, यूनानी लेखक ने अपनी पुस्तक नेचुरल हिस्ट्री में भारत व रोम के व्यापार के बारे में बतलाया था। तो जो प्लिनी थे वो यूनानी लेखक थे, इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम है नेचुरल हिस्ट्री, जिसमें उन्होंने भारत के बारे में बतलाया था। ठीक है, फिर आपका टॉलमी, टॉलमी ने अपनी जियोग्राफी में भारत विषय का भौगोलिक वर्णन किया था, बस इसमें कुछ खास है नहीं। फिर है आपका मेगस्थनीज, ये थोड़ा सा महत्वपूर्ण है। ये मेगस्थनीज कौन थे? यूनानी शासक सेल्यूकस के राजदूत के रूप में मेगस्थनीज जो है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। तो कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसके दरबार में कौन आया था, तो ये जब आप इतिहास पढ़ोगे तो और अच्छे से आपको पता चलेगा, है ना। तो मेगस्थनीज ने एक इंडिका नामक ग्रंथ की रचना की थी जिससे हमको भारत के बारे में, उस समय के इतिहास के बारे में पता चलता है। फिर आपका चीनी लेखक, चीनी यात्री, तो चीनी यात्री में फाह्यान, वेनसांग और इत्सिंग, कई बार इनका टाइम पीरियड भी पूछ दिया जाता है। तो तीन चीनी यात्री जो है प्रमुख रूप से आपको याद रख लेना है। इसके साथ साथ किसके काल में आया था, तो फाह्यान आपका देखेंगे तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। वेन सॉन्ग अगर आप देखेंगे तो हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था। और इत्सिंग जो है वो इत्सिंग नालंदा व विक्रमशिला विश्वविद्यालय में अध्ययन किया और इन्होंने भारत के प्रचलित बौद्ध धर्म के बारे में जानकारी दी, बस यही लिखा हुआ है। इसके अलावा अगर हम देखेंगे तो अरबी यात्रियों का वृत्तांत देख लेते हैं, तो अल बरूनी और इब्न बतूता। अल बरूनी महमूद गजनवी के साथ अल बरूनी जो है वो भारत आया था, तो महमूद गजनवी के काल का है। और इनकी रचना के बारे में पूछ दिया जाता है, जिसके तहकीक हिंद और किताबुल हिंद, इसकी रचना किसने किया था, ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो अल बरूनी किया था। इब्न बतूता, इन्होंने रेहला की रचना की। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि रेहला की रचना किसने की, तो इब्न बतूता ने किया था, जिसमें भारतीय सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन का वृत्तांत मिलता है। तो ये बस इतना आपको ध्यान में रखना है। तो ये जो टॉपिक है इस तरीके से ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आप पेड क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी क्लास ज्वाइन कर लीजिए, अभी ऑफ़र वैलिड है, बाद में ये सारे ऑफर्स चले जाएंगे, तो जल्दी से जल्दी क्लास ज्वाइन कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।